Namaskar दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आइए आज की इस वीडियो में हम लोग देख लेते हैं कक्षा दसवीं के इतिहास का चौथा अध्याय। और बाबू चौथा अध्याय आप लोग का क्या है? भारत में राष्ट्रवाद। क्या है? भारत में राष्ट्रवाद। इस अध्याय का ये तीसरा वीडियो है। इससे पहले जो है दो वीडियो बन चुका है, एकदम जबरदस्त तरीका से आप लोग को ये अध्याय जो है समझाए हैं। अब इसमें जो है कुछ टॉपिक बचा है, फिर से हम एक बार रिवीजन भी कर देंगे इस वीडियो में, ठीक है। इसलिए इस वीडियो को जो है पूरा वॉच करना है ताकि कहीं कोई आप लोग को प्रॉब्लम नहीं हो। अगर आप लोग को इतिहास पढ़ना एकदम जबरदस्त तरीका, जबरदस्त भाषा में, अपनी भाषा में, तो आप लोग जो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप लोग जो है जो अध्याय आप लोग को जो अध्याय देखने का मन होगा वो अध्याय आप लोग आराम से देख सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं, हर पाठ भी वहां पर आप लोग को मिल जाएगा। ओके, तो चौथा अध्याय आप लोग का है भारत में राष्ट्रवाद। हालांकि हमने दो अध्याय, दो भाग जो है इसका दो पाठ आप लोग को कंप्लीट करवा दिया था, बारदोली तक पढ़ा दिया था, बारदोली सत्याग्रह, ठीक है। अगर आप लोग को याद होगा तो मैंने आप लोग को पढ़ाया था बारदोली सत्याग्रह। बारदोली सत्याग्रह कब हुआ था? 1928 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। और उसके जो नेता थे कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। कौन थे? सरदार वल्लभ वल्लभ भाई पटेल थे, ठीक है। और सरदार की जो उपाधि मिली थी इसी आंदोलन के दौरान हुआ था। ये जो आंदोलन था, किस कौन आंदोलन था? किसान आंदोलन था। कौन आंदोलन था? किसान आंदोलन था। 20% जो है क्या मांग रहा था? कर मांग रहा था। लास्ट में जो है इस आंदोलन के बाद जो है इसको कर कितना देना पड़ा? 6.03% कर जो है फाइनल किया गया था। तो यही मैंने आप लोग को बारदोली सत्याग्रह आप लोग को पढ़ा चुके हैं इससे पिछले वाले पार्ट में, ठीक है। अब इसमें जो है थोड़ा कुछ कुछ टॉपिक बचा हुआ, जनजातीय आंदोलन वगैरह सब बचा हुआ है। फिर से एक बार हम लोग रिवीजन एक एक क्या कहते हैं, एक एक लाइन जो है रिवीजन करवा देंगे आप लोग को, ताकि आप लोग का जो है पूरा अध्याय एकदम जबरदस्त तरीका से कंप्लीट हो जाए। ओके, तो भाई इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। बाकी वीडियो अच्छी लगी तो अभी ही बता रहे हैं, वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। आइए हम लोग समझते हैं जनजातीय आंदोलन। जनजातीय आंदोलन जो था, भारत के राष्ट्रीय आंदोलन जनजातीय आंदोलन की भूमिका महत्वपूर्ण रहा। भारत के राष्ट्रीय आंदोलन जनजातीय आंदोलन की भूमिका महत्वपूर्ण रही। और ये जो आंदोलन हुआ था <clears throat> ये आदिवासियों वगैरह के लिए हुआ था। आदिवासी विद्रोह के चल चल रहा था। आदिवासी में क्या चल रहा था? विद्रोह चल रहा था। 19वीं शताब्दी और 20वीं शताब्दी में भारत के अनेक हिस्सा में आदिवासी विद्रोह चल रहा था, ठीक है। आदिवासी लोग देखे हैं ना भाई, जो जंगल वगैरह में ज्यादातर रहते हैं, ठीक है। सीताराम, देखो इसमें ज्यादा पॉइंट आप लोग को नहीं समझना है, थोड़ा थोड़ा पॉइंट को आप लोग को याद रखना। सीताराम राजू, ठीक है, सीताराम राजू के नेतृत्व में यह विद्रोह बड़ा हो रहा था, ठीक है। सीताराम राजू के नेतृत्व में यह विद्रोह जो है बड़ा हो रहा था। साहूकारों द्वारा शोषण, झूम खेती पर रोक लगाने के लिए राजू ने छापामार छापामार युद्ध छिड़ छेड़ दिया, ठीक है। पहले क्या होता था, झूम खेती। झूम खेती किसको कहते हैं बेटा? आग लगा के खेती करना। क्या कहा जाता? आग लगाकर खेती करना, खेती करना। साहूकारों द्वारा शोषण, जो साहूकार हुआ करते थे वो जनजाति लोग का क्या करते थे, शोषण करते थे। झूम की खेती पर रोक लगाने के लिए राजू ने छापामार युद्ध छेड़ दिया और ये 6 मई 1914 को राजू को गिरफ्तार करके गोली मारा दी, मार दिया गया, ठीक है। 6 मई 1924 ईस्वी को राजू राजू गिरफ्तार राजू को गिरफ्तार करके गोली मार दिया गया और सितंबर 1924 को विद्रोह का क्या हो गया, दमन हो गया। जनजातीय आंदोलन जो था, राष्ट्रीय आंदोलन जनजातीय आंदोलन का भूमिका निभाई थी और ये 19वीं 20वीं शताब्दी के भारत के कुछ हिस्सों में आदिवासी विद्रोह चल रहा था। जनजातीय आंदोलन यही था और इसमें जो थे मेन नेता जो थे इसके सीताराम राजू के नेतृत्व में विद्रोह बड़ा हो रहा था। मतलब इसके जो जनजातीय आंदोलन के जो मुख्य ने, प्रमुख नेता थे सीताराम राजू थे। यहाँ पे होता क्या था, साहूकार द्वारा जो है शोषण किया जाता था लोगों को और झूम खेती पर रोक लगाने के लिए राजू ने छापामार युद्ध छेड़ दिया और 6 मई, मतलब ये जो राजू थे चाह रहे थे कि झूम की खेती ना हो, ठीक है। 6 मई उन्नीस सौ चौदह चौबीस ईस्वी को राजू को गिरफ्तार करके गोली मार दिया जाता और सितंबर 1924 ईस्वी को क्या होता है, इस विद्रोह का समाप्तन समापन हो जाता है। ओके, ज्यादा कुछ है नहीं। इस आंदोलन का नेता, इस आगे चल के ये आंदोलन धीरे धीरे जब ये मर गए उस समय जो नेता थे सीताराम राजू थे और ये जब इस आंदोलन का आगे चलने लगा, आगे इसी तरह ये आंदोलन चलने लगता है तो इस आंदोलन का जो नेता बन जाते थे कौन बन जाता है, जतरा भगत। कौन बन जाता है, जतरा भगत। हालांकि आप लोग को जो है शुरुआती दौर में देखा कि राजू सीताराम राजू के नेतृत्व में ये आंदोलन जो था, विद्रोह जो था बड़ा हो रहा था, लेकिन यहाँ पे आपने देखा कि ये आंदोलन का जो नेता थे कौन थे, जतरा भगत थे। तो आप लोग को याद रखना जनजातीय आंदोलन का जो नेता थे, नेता थे कौन थे, जतरा भगत, याद रखना, ठीक है, जतरा भगत भगत। उन्होंने लोगों को समझाया, क्या क्या जतरा भगत ने लोगों को समझाया, सबको एक करने की बात कही, आंदोलन को अहिंसक बनाया, ठीक है, अहिंसक बनाया मतलब हिंसा नहीं करने दिया, मार धार करना जो क्या कर दिया, बंद करवा दिया। लोगों को मांस मदिरा आदिवासियों का नृत्य से दूर रहने के बात की गई। लोगों को मांस मदिरा आदिवासियों का नृत्य से दूर रहने की बात की कहा गया, ठीक है। उसके बाद धीरे धीरे सब गांधी जी के साथ देने लगे और झूम की खेती पर प्रतिबंध लगाया। जो आदिवासी लोग जो थे झूम की खेती करते थे उस पर प्रतिबंध लगा दिया गया। 1930 ईस्वी में सविनय अवज्ञा आंदोलन में आदिवासियों में राष्ट्रीय चेतना देखने को मिला। जब 1930 ईस्वी में सविनय अवज्ञा आंदोलन चल रहा था उसमें आदिवासी लोग भी जो थे शामिल थे। हालांकि इसमें ज़्यादा कुछ आप लोग को याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये इतनी इंपॉर्टेंस भी नहीं है, बस इतना इंपॉर्टेंस है कि जनजातीय आंदोलन में जो थे इनके नेता कौन थे, जतरा भगत थे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, इस इससे ज़्यादा याद रखने की इसमें कोई ज़रूरत भी नहीं है, ज़्यादातर पूछा ही नहीं जाता ये, ठीक है। तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आप लोग बोर्ड की तैयारी कर रहे हो, इसलिए बता रहा हूँ।
आइए आगे हम लोग समझते हैं वामपंथ कम्युनिस्ट पार्टी। बीसवीं शताब्दी के शुरुआत में वामपंथियों की सभाएं होने लगी और इसी दौरान 1920 ईस्वी में, अब देखो हमने इससे पहले कि बहुत दूर दूर तक की कहानी आप लोग को समझा चुके हैं, ठीक है। 1920 ईस्वी में एम एन राय ने ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना की। 1920 ईस्वी में एम एन राय ने ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की जो है स्थापना करवाया। ऑल इंडिया ट्रेड, याद रखना आप लोग को यहाँ पे, all India trade union Congress तथा all India trade union federation के गठन से वामपंथियों का जो है प्रसार हुआ, मजदूर संघ बढ़ रहे थे। 1934 में मुंबई कांग्रेस समाजवादी दल की जो है स्थापना हुआ। ये पॉइंट आप लोग याद रखें, 1934 ईस्वी में 1934 ईस्वी में मुंबई कांग्रेस समाजवादियों दल का स्थापना किया गया। लेकिन सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान, सविनय अवज्ञा आंदोलन के जो था दौरान, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान वामपंथी वामपंथियों ने कांग्रेस का विरोध किया, क्योंकि इनका मानना था कि कांग्रेस उन उद्योगपतियों एवं जमींदारों के समर्थन में चल रहा है जो मजदूर का शोषण कर रहा है। ये जो थे वहाँ के लोग, वामपंथी और कम्युनिस्ट पार्टी, यही चीज़ें थी, ज़्यादा इसमें कुछ है नहीं आप लोग को याद रखने की। बीसवीं देखो अगर सीधी से अगर इसको अपने भाषा में बोले तो बीसवीं शताब्दी के शुरुआत में वामपंथियों की सभाएं होने लगी और इस दौरान 1920 ईस्वी में क्या किया, एम एन राय ने ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किया। All India trade union Congress तथा all India trade union federation का गठन वामपंथियों के प्रसार मजदूर संघ पे, मतलब ये जो था मजदूर वगैरह के लिए था। और लोग जो थे यहाँ पे जो कांग्रेस वगैरह जो थे 1934 में मुंबई कांग्रेस समाजवादी दल थे, उन लोग जो थे उस उद्योगपति वगैरह से मिलते थे कि भाई इस तरह से लड़ाई मत करो तुम, ठीक है, वो समझाने की कोशिश करते थे। और लोगों को लगने लगा कि उद्योगपति से जो है कांग्रेस जो है उद्योगपति लोग से जो है मिले हुए हैं। क्या लगते थे, कांग्रेस उन उद्योगपति एवं जमींदारों के समर्थन से चल रहा है जो मजदूरों का शोषण कर रहा है, उन लोगों को लगने लगा भाई, इसलिए क्या किया कांग्रेस का उसने विरोध करना शुरू कर दिया। क्या करना शुरू कर दिया, कांग्रेस लोगों का विरोध करना छोड़ दिया। तो वामपंथी कम्युनिस्ट, वामपंथी जो था मजदूर लोगों का एक संघ था, ठीक है, <clears throat> मजदूर लोगों का संघ था। आगे हम लोग बात करते हैं मुस्लिम लीग, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान देना आप लोग को। मुस्लिम लीग 1906 ईस्वी में हुआ था। अठारह ईस्वी के विद्रोह में हिंदू मुस्लिम एकता ने अंग्रेज को अचंभित कर दिया। अठारह ईस्वी में जो था हिंदू मुस्लिम की जो एकता थी, जब ब्रिटेन के लोग भारत के अंतर्गत आते हैं, भारत में प्रवेश करते हैं, कब करते हैं, 1608 ईस्वी में जो है, 1608 ईस्वी में जो है अंग्रेज लोग जो है <clears throat> भारत के अंतर्गत अंग्रेजी सरकार जो है भारत लोग, अंग्रेजी लिख दी भाई, चलो, भारत में जो है अंग्रेज जो है कब आए थे? सोलह सौ आठ ईस्वी में आए थे, याद होगा आप लोग को, मैंने बताया था। इससे पहले कौन आ गया था? सोलह सौ ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी आ गया था, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी आ गया था। ये चीजों के बारे में बता दिए थे। और उस समय, उस समय जो भारत पे शासन, शासन था किसका था? मुगल लोग का शासन था, ठीक है। जब अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में एक विद्रोह होता है, ठीक है, हिंदू मुस्लिम की एकता देख के अंग्रेज जो है अचंभित हो जाता है और इस, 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 इस विद्रोह के बाद अंग्रेज सोचने पे मजबूर हो जाता है कि भारत जहां धार्मिक एवं जातीय विभाजन की काफी कठोर है, वहां दोनों संप्रदाय आमने सामने खड़ा होके आसानी से शासन चलाया जा सकता है। उनको लगा कि भाई भारत जहां धार्मिक और जातीय विभाजन काफी कठोर है यहाँ पे, और दोनों संप्रदाय को आमने सामने खड़ा करके आसानी से शासन चलाया जा सकता है। अठारह सौ सत्तावन में उनको लगा कि भाई यहाँ पे जो है अंग्रेज जो है दिमाग लगा लिया, ये दोनों में जो है हिंदू मुस्लिम एक है, हिंदू मुस्लिम उनको लग रहा था कि एक है, एकता देख के अचंभित हो रहा था भाई। तो होता क्या, दोनों को लड़ाना है किसी तरह। हम्म, उसने क्या करता भाई, फूट डालो और शासन करो की नीति अपनाई, फूट डालो और शासन करने की नीति अपनाई, दोनों को आपस में क्या करते हैं, लड़ा देते हैं। और यही कारण था कि अठारह सौ सतासी ईस्वी में लॉर्ड डफरीन ने कांग्रेस को हिंदुओं का पार्टी कहकर संबोधित कर दिया। जो अठारह सौ सम-, अ, अठारह सौ सतासी में ही लॉर्ड डफरीन ने कांग्रेस को हिंदुओं का नेता कहकर संबोधित कर दिया। जो लॉर्ड डफरीन थे उसने लड़ाई लगाना शुरू कर दिया, एक दूसरे से लड़ाना शुरू कर दिया। उसने बोला कि हिंदू का सब चीज चल रहा है भाई, मुसलमान का तो कुछ चल नहीं रहा है, तुम लोग क्या कर रहे हो, उसी का नेता है, उसी का शासन चल रहा है, तुम लोग क्या है यार। साथ ही विलियम हंटर नामक अंग्रेज ने अपनी पुस्तक में अंग्रेज मुस्लिम मित्रता पर काफी बल दिया। उसने एक पुस्तक लिखा अंग्रेज मुस्लिम मित्रता, अंग्रेज मुस्लिम मित्रता पर एक किताब लिखा, लोगों के बीच में उस किताब को दिया गया, लोगों को बहकाया गया, मुसलमानों को आपसी लड़ाई लगाया गया, तब जाके संभव हो पाया कि भारत पे उसने राज किया। 1905 ईस्वी में लॉर्ड कर्जन के बंगाल विभाजन की घोषणा द्वारा पूरे बंगाल को दो प्रांतों में, मतलब पूर्वी बंगाल एवं पश्चिमी बंगाल में बांट दिया। पूर्वी बंगाल के मुस्लिम प्रांत का नाम दिया गया और साथ ही मुसलमानों को समझाया गया कि यह विभाजन उसके हित में है, परंतु इसका मुख्य उद्देश्य था उग्र राष्ट्रवादी आंदोलन को कमजोर करना।
सरकार की इस नीति का हिंदू एवं मुसलमानों ने मिलकर इतना कड़ा विरोध किया कि लॉर्ड हार्डिंग ने 1911 ईस्वी में 1911 ईस्वी में बंगाल विभाजन को क्या कर लेता, वापस ले लेता है। दोनों को लड़ाने के इसने मुल्क भी बांट दिया है कि भाई दोनों को दो मुल्क में हम बांट देते हैं, दो मुल्क में बांट देंगे तो हो सकता है दोनों में लड़ाई हो, लेकिन हिंदू मुस्लिम उस समय भी एक था। ठीक है, जब देखा कि भाई दोनों ने मिलकर, हिंदू एवं मुसलमानों ने मिलकर इतना कड़ा विरोध किया, लॉर्ड हार्डिंग ने 1911 में बंगाल विभाजन को क्या कर लिया, वापस कर लिया। फिर दोनों मुल्क एक हो गए, दोनों प्रांत जो था एक हो गया। सामूहिक अपनेपन का भाव, सामूहिक अपनेपन का भाव, वे कारक जिन्होंने भारतीय लोगों को सामूहिक अपनेपन की भाव भावना को जगाया, सभी भारतीय लोगों को एक किया, वो था क्या था, चित्र एवं प्रतीक। भारत माता का प्रथम छवि किसने बनाया था, बंकिम चंद्र, बंकिम चंद्र द्वारा जो है बनाया गया था। ठीक है, और राष्ट्र की पहचान के मदद मिली। क्या हुआ, एक चित्र बनाया गया जिससे हमें ये गर्व हो कि हम लोग भारतीय हैं। तो भारत माता का चित्र किसने बनाया था, बंकिम चंद्र द्वारा बनाया गया। भारत माता का प्रथम छवि, छवि मतलब होता है चित्र, चित्र किसके द्वारा बनाया गया था, बंकिम चंद्र द्वारा बनाया गया। इस इस छवि के माध्यम से राष्ट्र को पहचानने में मदद मिला। लोक कथाएं लिखाई गई, राष्ट्रवादी घूम घूम कर लोक कथाओं का संकलन करने लगा। कथाएं परंपरागत संस्कृति की सही तस्वीर पेश करती थी तथा अपनी राष्ट्रीय पहचान को ढूंढने और तथा अतीत में गौरव का भाव पैदा कर रहा था। लोगों को लगा कम से कम एक झंडा हो जाना चाहिए, कुछ राष्ट्रीय गान होना चाहिए, कुछ राष्ट्रीय गीत होनी चाहिए। इसलिए इन सभी चीजों को सामूहिक पहचान, मतलब अपने आप का हम लोग एक हैं, एक झंडा के किनारे लाखों हिंदुस्तानी बैठ के, सॉरी बैठ के नहीं, खड़ा होके तिरंगा को फहराते हैं। और उस दिन सभी जितने भी भारत में रहने वाले व्यक्ति हैं सभी को इस चीज को मानना चाहिए कि इससे पहले जो हमारा पुराना युग था किस प्रकार से, और ये झंडा तोलन इसलिए होता है ताकि हम उस चीजों को याद करें जो हमारे साथ अंग्रेजों ने जो किया था, अंग्रेजों ने जो भारतीय लोगों का शोषण किया था, उन चीजों के बारे में याद दिलाने का कार्य करता है ये जो हम लोग 15 अगस्त को जो है झंडा तोलन करते हैं। और जन गण मन का जो होता है, जन गण मन जो है जब कहीं पे भी अगर लगे कि बज रहा है, वैसे तो जल्दी नहीं बजाया जाता है, अगर कहीं सभाएं में कहीं कहीं पे अगर आपको कान में आवाज आ जाता है तो याद रखें उस समय बावन सेकेंड का ये गाना होता है, गीत होता है, राष्ट्रगान, उस समय आप लोग को जो है कम से कम बावन सेकेंड तक अपने एकदम हाथ पैर नीचे मतलब <clears throat> ऐसे करके अपने आप को उस समय बावन सेकंड तक कोई कार्य ना करें, खड़ा होके सम्मान करें। और ये काम लगभग नागरिक करते हैं, कुछ को छुड़ा के, कुछ कुछ तो अलग की बात है, तो उसे सम्मान करनी चाहिए। इससे क्या होता है, अपने आप अपनेपन का जो है भाव पैदा होता है। ये झंडा जो है, तीन रंग का झंडा जो हम लोग तोलन करते हैं, झंडा तोलन मतलब झंडा फहराते हैं, उसका मतलब होता है कि भाई हम लोग अभी भी एक हैं और इस झंडा और ये स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए हमें बहुत सारी चीज़ें झेलनी पड़ी थी, उस चीज़ को याद दिलाता है, इसलिए हम लोग झंडा तोलन करते हैं। ओके, चिन्ह उदाहरण के लिए झंडा बनाया गया। बंगाल में 1905 में स्वदेशी आंदोलन के दौरान सर्वप्रथम एक तिरंगा बनाया गया। उस तिरंगा में जो कलर था हरा, पीला, लाल था, जिसमें आठ कमल थे। और 1921 तक आते आते गांधी जी ने इसे, गांधी जी ने भी सफेद, हरा और लाल रंग का तिरंगा तैयार कर लिया था। इतिहास की पूर्ण व्याख्या बहुत से भारतीय महसूस करने लगे थे कि राष्ट्र के प्रति गर्व की भावना जगाने के लिए भारतीय इतिहास को अलग ढंग से पढ़ाना चाहिए ताकि भारतीय गर्व के अनुसार अनुभव कर सके। गीत जैसे वंदे मातरम 1870 ईस्वी के दशक में बंकिम चंद्र द्वारा गीत लिखा गया था। मातृभूमि की स्तुति के रूप में यह गीत बंगाल के स्वदेशी आंदोलन में खूब गाया गया था। ओके, अब आते हैं एक बार रिवीजन की ओर। पूरा अध्याय का अध्याय का जो है हम लोग क्या करते हैं, समय के अनुसार रिवीजन कर लेते हैं और ये रिवीजन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। किताब पूरा अगर आप लोग नहीं पढ़े हैं तो रिवीजन अगर आप लोग देख लेते हैं शायद गर्दा छोड़ा दीजिएगा। आइए समझते हैं एक एक पॉइंट को। <clears throat> अरे भैया क्या हो रहा है जी, आइए। हम्म, चलो ये अध्याय आज खत्म ही हो जाएगा, कहीं कोई दिक्कत की बात नहीं है। अठारह सौ सत्तावन, फिफ्टी सेवन बोलिए या संतावन का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम हुआ था। 1870 ईस्वी में बंकिम चंद्र द्वारा वंदे मातरम की रचना हुई थी। अठारह सौ पचासी ईस्वी में कांग्रेस की स्थापना बंबई में हुई थी। व्योमेश चंद्र बनर्जी कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष बने थे। लॉर्ड कर्जन ने 1905 ईस्वी में बंगाल विभाजन का प्रस्ताव दिया, दिया था। 1905 ईस्वी में रविंद्रनाथ टैगोर ने भारत, अरे यार, भारत माता का चित्र बनाया, ये तो गलत लिखा हुआ। अभी मैंने आप लोग को बताया था ना, भारत माता का छवि जो है बंकिम चंद्र द्वारा बनाया गया था। अच्छा यहाँ पे क्या है, एक सेकेंड, यहाँ पे कुछ गलत हो गया है। 1905 ईस्वी में ये गलत लिखा गया है। 1906 ईस्वी में, ठीक है, एक सेकेंड मैं यहाँ पे थोड़ा सा देख लेता हूँ।
कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। 1905 ईस्वी में भारत माता का चित्र किसने बनाया था? चलो भैया गूगल बता दे यार, कोई नहीं, हटाइए इसको, काट देते हैं। मैंने आप लोग को पहले ही बता दिया ही है। तो यहाँ पे एक चीज़ थोड़ा सा ये हो रहा ना, 1905 की ही बात चल रहा है। 1905 ईस्वी में ये हुआ था और इसके बाद छवि बनाया था, लेकिन यहाँ पे ये नहीं शो कर रहा है कि हमने ये बंकिम चंद्र द्वारा बनाया गया, तो इसलिए हम इसको अभी ऐसे रहने दीजिए, बाकी देख लिया जाएगा। हमें हम सौ से उतर गया है, ठीक है। यहाँ पे अविंद्रनाथ टैगोर नहीं होगा, अगर होगा भी तो रविंद्रनाथ टैगोर होगा। कौन होगा? रविंद्रनाथ टैगोर। चलिए इसको हटाइए आप लोग। 1906 में आगा खा और नवाब सलीम मुल्ला ने मुस्लिम लीग की जो है स्थापना किया था। 1907 ईस्वी में कांग्रेस का विभाजन नरम दल एवं गरम दल में हुआ था। 1911 में दिल्ली दरबार का आयोजना, दिल्ली दरबार में बंगाल विभाजन को रद्द किया गया था। दिल्ली दरबार में राजधानी कोलकाता से दिल्ली स्थानांतरित कर दिया गया था, ठीक है। उसके बाद 1914 में प्रथम विश्व युद्ध का आरंभ हुआ था। 1915 में महात्मा गांधी स्वदेशी वापसी, ठीक है, मतलब महात्मा गांधी 1915 ईस्वी में दक्षिण अफ्रीका से आए थे। 1917 में महात्मा गांधी ने नील कृषि का विरोध में चंपारण आंदोलन किया था। 1917 में महात्मा गांधी ने गुजरात के खेड़ा आंदोलन के किसानों के लिए सत्याग्रह किया था। आगे आता है 1918 में महात्मा गांधी ने गुजरात के अहमदाबाद में सूती कपड़ा मिलों के कारीगरों के लिए सत्याग्रह किया था। और 1918 में प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति हुई थी। प्रथम विश्व युद्ध मतलब उन्नीस सौ उन्नीस सौ चौदह ईस्वी से 1918 ईस्वी तक चला था, बोले तो चार साल, ठीक है। ब्रिटिश सरकार ने भारत भारतीयों की स्वशासन की मांग को ठुकरा दिया। 1919 ईस्वी में ब्रिटिश सरकार ने भारतीय पर रॉलेट एक्ट जैसा काला कानून बनाया था, जिसके बारे में मैंने काला कानून के बारे में बता दिया था। और आप लोग को बता दें 13 अप्रैल 1919 में जलियांवाला बाग का हत्याकांड भी हुआ था, ठीक है। जलियांवाला बाग का हत्याकांड 13 अप्रैल को हुआ था, कहाँ? अमृतसर, पंजाब में। 1919 खिलाफत आंदोलन की शुरुआत मोहम्मद अली और शौकत अली ने किया था। महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत की थी। 1919 में खिलाफत आंदोलन की शुरुआत मोहम्मद अली व शौकत अली ने किया था। महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत किया था। 1922 में चौरा चौरी हुआ था। 1922 में चौरा चौरी हुआ था। कहाँ हुआ था? उत्तर प्रदेश में हुआ था। कहाँ हुआ था? उत्तर प्रदेश में हुआ था। ये हिंसक घटना के बाद गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को क्या कर लिया? वापस कर लिया। 9 अगस्त 1925 ईस्वी को काकोरी में काकोरी में क्रांतिकारियों ने अंग्रेजी खजाना ले जा रही ट्रेन को क्या कर लेता है? लूट लेता। और 1828 ईस्वी में साइमन कमीशन भारत आया, जिसका विरोध करते हुए लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई। 8 मार्च उन्नीस सौ उनतीस को भगत सिंह व बटेश्वर दत्त ने असेंबली पे क्या फेंक दिया था? बम फेंक दिया था। 12 मार्च 1930 को महात्मा गांधी ने साबरमती से दांडी यात्रा को प्रारंभ किया था। 6 अप्रैल 1930 को दांडी पहुंचकर महात्मा गांधी ने नमक कानून को तोड़ व सविनय अवज्ञा आंदोलन की क्या की थी? शुरुआत की थी। 1930 में डॉक्टर अंबेडकर अनुसूचित जातियों की दमित वर्ग एसोसिएशन में संगठित किया था और 23 मार्च 1931 को भगत सिंह, सुखदेव सिंह राजगुरु को फांसी दे दिया गया। 1931 ईस्वी में गांधी इरविन समझौता एवं सविनय अवज्ञा आंदोलन को क्या कर लिया जाता है? वापस ले लिया जाता है। देखो पूरा का पूरा एक एक चीज आप हेडफोन लगा के सुनते चलिए। 1931 ईस्वी में महात्मा गांधी ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया, परंतु उन्हें वहां पे अपेक्षित सफलता हाथ नहीं लगी, क्योंकि वहां पे बोल दिया कि आइए भाई हम सब हाथ मिला लेते हैं, सविनय अवज्ञा आंदोलन को वापस ले लिया जाए। लेकिन ये बोला महात्मा गांधी कि भैया हम जो आप लोगों ने जो मेरे लोगों को, क्रांतिकारी लोगों को हिरासत में ले उसको छोड़ दीजिए और स्वराज वापस दे दीजिए। लेकिन बोला नहीं, तो फिर बोला महात्मा गांधी चलिए हम फिर से वही शुरू करते हैं। उन्नीस सौ बहत्तर में, सॉरी, उन्नीस सौ बत्तीस से बत्तीस में महात्मा गांधी अंबेडकर के मध्य पूना पैक्ट हुआ था। 1933 ईस्वी में चौधरी रहमत अली सर्वप्रथम पाकिस्तान के विचार सामने रखा था और 1935 में भारत शासन अधिनियम पारित हुआ था, वह प्रांतीय सरकार का गठन हुआ था। उन्नीस सौ उनचालीस में द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ हुआ था उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में। 1940 के मुस्लिम लीग की लाहौर और अधिवेशन में पाकिस्तान की मांग पाकिस्तान की मांग का संकल्प संकल्प पास किया गया था। 1942 ईस्वी में भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हो शुरुआत व गांधी जी ने करो और मरो का नारा दिया था। 1945 ईस्वी में अमेरिका ने जापान पर परमाणु बम हमला किया और द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हुआ। 1946 ईस्वी में कैबिनेट मिशन संविधान सभा के प्रस्ताव के साथ भारत आया और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को क्या होता है, भारत आजाद होता है। और यहीं पे आप लोग का ये अध्याय क्या होता है, समाप्त होता है। ठीक है, तो इसे ये जो रिवीजन आप लोग को करवाई बहुत हम स्पीड में करवा दिए, मैं मानता हूँ, इसलिए करवा दिए ताकि आपको हेडफोन लगाकर आराम से इस चीज़ को सुन सकते हैं, ताकि याद रहे। ठीक है, इसको एक एक लाइन पढ़ने से क्या फायदा, रिवीजन ही करवाना था तो बोलना था, ज़्यादा कुछ था नहीं। और ये, ये जो आप लोग को मुस्लिम लीग वाम पथ पर ही दिए जनजातीय आंदोलन, यही सब था इस भाग तीसरा में, इससे ज़्यादा कुछ नहीं था। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें था रिवीजन, और रिवीजन आप लोग का हो गया पार्ट वन। पार्ट टू जो है बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त वीडियो है, अगर इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग उसको देखेंगे तो और मज़ा आ जाएगा। ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ, इस वीडियो को यहाँ तक आप लोग समझ ही गए हैं। और आप लोग का अध्याय ये जो चौथा अध्याय था ये आप लोग का कंप्लीट हो गया। इससे पहले तीन अध्याय कंप्लीट हो रखा है, अगर आप लोग वो नहीं देखे जरूर आप लोग इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को प्ले लिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप लोग जाके देख लीजिएगा। ओके, इस वीडियो को हम लोग समाप्त करते हैं, मिलते हैं एक नए अध्याय को लेकर, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।